सही लैप्टॉप कैसे चुनें? सभी के लिए आवश्यक टिप्स लैप्टॉप खरीदना थोड़ा कन्फ्यूजिंग हो सकता है, है न? इतनी सारी ब्रैंड्स, स्पेसिफिकेशन्स और प्राइसस देखकर कोई भी परेशान हो सकता है लेकिन चिंता मत करो, आज हम उन जरूरी टिप्स को समझेंगे, जो आपको सही लैप्टॉप चुनने में मदद करेंगे पहले तै करें कि आपको इसका इस्तिमाल किस के लिए करना है सबसे पहले ये सोचना ज़रूरी है कि आप इस laptop का इस्तिमाल किस के लिए करने वाले हैं क्या आप सिर्फ browsing, videos देखने या office के काम के लिए इसे ले रहे हैं या फिर gaming, photo editing या programming के लिए चाहिए आपका usage आपके laptop की choice को guide करेगा 2. Processor, CPU Basics समझें, Intel और AMD अब बात करते हैं processor या CPU की Normal daily tasks के लिए Intel Core i3 या AMD Ryzen 3 काम कर जाएगा अगर आपको थोड़ा ज्यादा power चाहिए, तो Intel Core i5 या AMD Ryzen 5 चुने ये multitasking और light gaming के लिए बढ़िया हैं और अगर आप heavy gaming, video editing या programming में हैं तो Intel Core i7 या AMD Ryzen 7 या उससे higher version लें तीसरा, RAM और storage आपको कितनी जरूरत है अब बात RAM और storage की RAM आपके laptop की short term memory है ज्यादा तर लोगों के लिए 8 GB RAM काफी होती है लेकिन अगर आप gaming या video editing कर रहे हैं तो 16 GB या उससे ज्यादा का option चुने Storage के लिए SSD, Solid State Drive, Traditional Hard Drive से तेज होता है ये आपके laptop को जल्दी शुरू करता है और Apes को जल्दी लोड करता है कम से कम 256 GB ACD देखिए या अगर आपको ज्यादा storage चाहिए तो ACD को HD के साथ combine कर सकते हैं चार, display quality, size और resolution अब बारी है screen की अगर आप movies देखना पसंद करते हैं या ज्यादा screen space चाहिए तो 15 इंच या 17 इंच display लें लेकिन अगर portability चाहिए तो 13 या 14 इंच screen बेहतर रहेगा sharp visuals के लिए Full HD या 1080p resolution देखें अगर आप designer हैं तो इससे भी higher resolution जैसे 4K देख सकते हैं पांच battery life, battery life भी जरूरी है अगर आप हमेशा travel में रहते हैं से कम 8 घंटे की battery life वाले laptop देखें लेकिन याद रहे powerful laptops और बड़े screens वाले laptop की battery life थोड़ी कम होती है चे keyboard और build quality laptop के feel को भी नजर अंदाज मत करें चेक करें कि keyboard comfortable है या नहीं और build quality solid लगती है या नहीं अगर possible हो तो उस पर typing करके देखें खास कर अगर आप ज्यादा typing करते हैं साथ budget और brand का विचार आखिर में अपने budget और पसंदीदा brands पर ध्यान दें कई भरोसे मंद brands अलग-अलग price points पर laptops ओफर करती हैं एक budget सेट करें फिर ऐसे models देखें जो आपके needs को fit करते हों और अच्छी warranty ओफर करते हों बस इतना ही इन tips को ध्यान में रखें और आप आसानी से अपने लिए सही laptop चुन पाएंगे चाहे काम के लिए हो, entertainment के लिए या सिर्फ connected रहने के लिए आपके लिए perfect laptop जरूर मिलेगा अगर आपको ये वीडियो helpful लगी तो thumbs up दें सब्सक्राइब करें करा लिएना भाट